Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
सोमवार सुबह Ajmer में एक कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आने के बाद सोमवार रात को एक बार फिर बुरी खबर आई है। Ajmer में सोमवार रात को कोरोना पॉजिटिव के तीन नए मामले सामने आए हैं, जिसमें दो बनारस के जायरीन हैं जो Ajmer के दरगाह बाज़ार में माशाअल्लाह होटल जो जगह है, इस होटल में रुके हुए थे। बनारस के ये दोनों जायरीन हैं और ये दोनों युवक अब कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके साथ ही एक जो शख्स है वो मरीज जो है वो नला बाज़ार इलाके का है, ये भी कोरोना पॉजिटिव आया है। नला बाज़ार से जो युवक एक कोरोना पॉजिटिव सामने आया है, इसके बारे में बताया जा रहा है कि जो मेडिकल का सबसे पहला केस इस इलाके से मेडिकल स्टोर कर्मी के तौर पर आया था कोरोना पॉजिटिव का मामला, उससे ये संक्रमित होना बताया जा रहा है। लेकिन मेडिकल की टीम फिलहाल ये जांच कर रही है कि इस युवक इस युवक से मेडिकल स्टोर कर्मी संक्रमित हुआ था या मेडिकल संक्रमित से ये युवक संक्रमित हुआ था, इसकी फ़िलहाल जांच चल रही है। इसमें किसी प्रकार से किसी प्रकार की पुष्टि फ़िलहाल नहीं की गई है कि आखिरकार ये जो नला बाजार से युवक कोरोना पॉजिटिव आया है ये किससे संक्रमित हुआ है। दो बनारस के जो जायरीन हैं, इन जायरीनों के लिए ये बताया जा रहा है कि जो माशाअल्लाह होटल है यहाँ से इनका मूवमेंट कुछ होता था और उस मूवमेंट के वजह से ही इन लोगों में, क्योंकि मुस्लिम मोची मोहल्ला जो इलाका है यहाँ से सौ के ऊपर कोरोना पॉजिटिव के मामले आए हैं और उनसे ये लोग संक्रमित हुए हैं। इन तमाम लोगों के संपर्क में जो लोग थे अब उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग शुरू हो रही है और ज़्यादा जानकारी जुटाई जा रही है। मेडिकल टीम इनसे पूछने की ये कोशिश कर रही है कि आखिरकार और कौन-कौन से लोग हैं या ऐसे कौन-कौन से इलाके हैं जहां पर इनका पैदल वॉकिंग मूवमेंट रहा है, अगर मूवमेंट रहा है तो वहां पर ये किससे मिले हैं। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं ये मेडिकल की टीम लगातार अब जानने की कोशिश कर रही है। उसके साथ ही इनके संपर्क में अगर कोई लोग आए हैं तो उनकी सैंपलिंग के लिए उनको कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जा रही है, उनको ढूंढा जा रहा है कि किसी तरीके से तुरंत उनको लाया जाए, सामने लाकर उनके सैंपल लिए जाएं और उनकी कोरोना की जांच कराई जाए, जिससे हालात को काबू में पाया जाए। वहीं जैसे जिस तरीके से सोमवार सुबह एक कोरोना पॉजिटिव का मामला सामने आया तो जो परिवार है उनका मलूसर रोड पर रहता है और उसके चलते Ajmer शहर में अब कर्फ्यू का जो दायरा है उसको बढ़ा दिया गया है और अब जीरो मोबिलिटी क्षेत्र जो है उसका भी दायरा बढ़ चुका है। इसके अंतर्गत जो क्लाॅक टावर, रामगंज और अलवर गेट थाना के जो क्षेत्र हैं उनमें से कुछ इलाकों को इसके अंदर शामिल किया गया है और इसके कोरोना महामारी के रोकथाम के लिए तमाम प्रयासों को अब जिला प्रशासन कोशिश कर रहा है कि तमाम प्रयासों को धरातल पर उतारा जाए और इसीलिए जब मलूसर बावड़ी क्षेत्र से कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति की रिपोर्ट आई है तो उसके बाद जिला मजिस्ट्रेट विश्वमोहन शर्मा ने अजमेर शहर में कर्फ्यू और जीरो मोबिलिटी क्षेत्र का दायरा बढ़ाने के निर्देश जारी कर दिए कर दिए हैं। और इसमें जो अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट हैं शहर के विशाल दवे, उन्होंने जानकारी दी है कि मलूसर बावड़ी क्षेत्र में एक नया संक्रमित व्यक्ति मिलने पर यह फैसला किया गया है कि अब इन तीन नए जगहों के ऊपर जो थाना क्षेत्र हैं यहाँ पर धारा एक सौ चवालीस कड़ाई से अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए लगाई जाती है। इसके अंतर्गत जो कर्फ्यू क्षेत्र है क्लाॅक टावर थाना क्षेत्र का, उसमें अंधेरी पुलिया से सड़क के दोनों तरफ की बस्ती है, पटेल नगर है, माली मोहल्ला को सम्मिलित किया गया है, चूना भट्टे का जो तिराया है उसको सम्मिलित किया गया है और इसके साथ में रेलवे स्टेशन, तोबड़ा क्रॉसिंग, कचेरी रोड की रेलवे स्टेशन की तरफ की दुकानें, गांधी भवन चौराया से होकर स्टेशन रोड की दुकानें, रेलवे स्टेशन को सम्मिलित किया गया है। माडम ब्रिज का जो क्षेत्र है उसके साथ साथ रेलवे स्टेशन की तरफ का बाएं और दाएं का जो क्षेत्र है उसको इसमें सम्मिलित किया गया है। और इसके साथ ब्यावर रोड पर राजकीय महाविद्यालय से लेकर Hazaribagh railway quarter, Paharganj, Rajendra school, Jatiya colony, Khatik Basti, इन तमाम जगहों को इसमें शामिल किया गया है। राजेंद्र स्कूल से सीता गौशाला को शामिल किया गया है। Railway quarter, Saint Anselm school से लेकर जीसी चौराहे तक अंदर का जितना इलाका है वहाँ तमाम इलाके पर जीरो मोबिलिटी लागू कर दी गई है। धारा एक सौ चवालीस यहाँ पर लागू कर दी गई है। और इसी तरीके से रामगंज थाना क्षेत्र जो है ब्यावर रोड पर हजारीबाग रेलवे क्वार्टर के आगे railway hospital, All Saint school से रेलवे क्वार्टर, भगवानगंज रोड, रामबाग चौराया, वहाँ से रामबाग बस्ती, सांसी बस्ती, Prithviraj Nagar, Bhagwanganj, Faridabad colony, N U L M के क्वार्टर, चांदमारी, गुजर बस्ती, जनता कॉलोनी, पहाड़गंज शमशान, हरिजन बस्ती, भगवानगंज रोड, ईसाई मोहल्ला, रेलवे हॉस्पिटल, ब्यावर रोड के मध्य का जो संपूर्ण क्षेत्र है उसको इसके अंदर शामिल किया गया। और इसके साथ अलवर गेट पुलिस थाना जो है उसके अंतर्गत आने वाले जो इलाके हैं जिसमें श्रीनगर रोड से पाल बिछला चर्च रोड की तरफ से चलते हुए अंधेरी पुलिया तक स्टेशन की तरफ की जो बस्ती है वो जीरो मोबिलिटी क्षेत्र घोषित किया गया इन इलाकों को। और इन इलाकों में किसी भी तरीके का आवागमन पूरी तरीके से प्रतिबंधित रहेगा, इसके निर्देश और आदेश जारी हो चुके हैं। इसके साथ में अन्य राज्यों से राजस्थान में जो निवासी इस वक्त आ रहे हैं उनको लेकर भी दिशा निर्देश जारी हुए हैं। अजमेर के कलेक्टर ने नियमों को सख्ती से पालन कराने के निर्देश दिए हैं। जिला कलेक्टर विश्वमोहन शर्मा ने बताया है कि राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों के तहत विभिन्न व्यवस्थाएं की जा रही हैं, जिसमें जिले में निचले स्तर तक सूचना तंत्र को मजबूत किया जा रहा है और कोई भी व्यक्ति बाहर से अगर आ रहा है या जा रहा है तो जितने भी आगंतुक हैं उनका नाम, पता, मोबाइल नंबर जिला प्रशासन के पास उपलब्ध रहेगा, इसकी तैयारी की जा रही है। इसके साथ ही कई जगह ऐसा देखा जा रहा है जहां बाहरी श्रमिक अपने निजी साधनों से सीधे अपने घर पहुंच पहुंच रहे हैं। इसकी सूचना प्रशासन को नहीं हो पाती तो उसकी व्यवस्था भी मजबूत की जा रही है। इसके साथ ही लोगों से ये अपील की है और बहुत आवश्यक है कि स्थानीय स्तर पर मोहल्लों और गांवों में एक सुदृढ़ सूचना तंत्र विकसित हो और इस अवधि के दौरान जो कोरोना महामारी का वक्त चल रहा है, इस अवधि में कोई भी नया व्यक्ति अगर आए तो इसके बारे में सूचना स्थानीय प्रशासन को मिल सके और ये सुनिश्चित किया जा, जा सके कि ऐसे व्यक्ति को अगले चौदह दिन तक होम क्वारंटाइन किया जा सके। इसके साथ में उन्होंने तमाम जन समुदायों में चेतना विकसित करने के लिए ये अपील भी की है और ये सुनिश्चित करने के निर्देश जारी किए हैं कि अगर कोई भी बाहरी व्यक्ति आता है तो उसकी सूचना स्थानीय प्रशासन को दी जाए और यदि कोई भी व्यक्ति चौदह दिन का जो होम क्वारंटाइन है उसका उल्लंघन करता है तो इसकी सूचना तत्काल जो स्थानीय प्रशासन है उसको दी जाए, जिससे कि ऐसे व्यक्ति को घर से हटाकर प्रशासन अपने आइसोलेशन सेंटर में रख सके। क्योंकि कई गांवों से ऐसी खबर आई है जहां स्थानीय लोगों को बाहर से आने वाले व्यक्तियों को गांव में प्रवेश नहीं करने दिया गया है, तो उसके लिए जिला प्रशासन ने व्यवस्था की है, वहीं के आ, किसी स्कूल या किसी भवन को क्वारंटाइन सेंटर बनाया है, जिससे बाहर के जो व्यक्ति वहां पर आ रहे हैं उनको वहां पर रुकाया जा सके। लेकिन कई सूचनाएं ऐसी भी थी कि जो जिन लोगों को चौदह दिन के लिए होम क्वारंटाइन किया गया है वो लोग घर पर रुक नहीं रहे हैं, घर से बाहर निकल रहे हैं, तो उसके लिए जिला कलेक्टर ने सख्ती से निर्देशित किया है, आदेश जारी किए हैं कि अगर कोई भी ऐसे बाहर निकलता है जिसको चौदह दिन के लिए होम क्वारंटाइन किया है तो उसकी सूचना तत्काल स्थानीय प्रशासन को दे। और इसी के साथ जिस तरीके से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, कोरोना का नया जो तीन नए मामले सामने आए हैं तो उसको लेकर चिकित्सा विभाग मुस्तैदी दिखा रहा है, कर्फ्यू का जो दायरा है उसको बढ़ा दिया गया है। अब ये जो आसपास का जो इलाका है, जो मलूसर रोड का जो आसपास का इलाका है, यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग चल रही है उसके आधार पर यहाँ पे और भी बहुत सारे लोगों की सैम्पलिंग हो सकती है और जब सैम्पलिंग होगी तो आ, कुछ हो सकता है नए आंकड़े और लोग शहर के सामने आए कि कोरोना के और कितने ऐसे मामले हैं जिनमें सिम्टम्स नहीं है किसी प्रकार के, तो उन लोगों की आ, जो तलाश है वो मेडिकल की टीम लगातार कर रही है।